Hello friends, this is Golden Kumar and welcome to study for civil service. तो आज का जो हमारा टॉपिक है इनलाइटमेंट थिंकर, तो इसके अंतर्गत जो भी प्रबोधनकालीन के जो इम्पोर्टेंट जो विचारक हैं, जैसे कि रूसो हो गया, कांट, वोल्टेयर, Montesquieu, इन्होंने अपने विचारों के माध्यम से उस यूरोप को किस तरीके से एक प्रगतिशील करने की कोशिश की या फिर उन्हें जगाने की कोशिश की, इसे जानना बेहद ही ज़रूरी है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे पेड ग्रुप के बारे में किसी भी तरह का आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप इन नंबरों पे आप कॉल कर सकते हैं, आपको पूरी सहायता की जाएगी। तो यहाँ पे जैसे कि मैं जो भी नए स्टूडेंट मुझसे जुड़ रहे हैं उन लोग बता दूँ कि सिलेबस को आप एक बार ज़रूर ओवरव्यू कीजिए ही कीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। और इसके अलावा मैंने एक क्लास ऑलरेडी करवा दिया है बेसिक चीज़ों को कंप्लीट करवाने के लिए, और आज ये हमारी रनिंग में दूसरी क्लास है, ठीक है। तो दूसरी क्लास में हम लोग जो देखने जा रहे हैं प्रबोधन काल के प्रमुख विचारक। तो जो भी यहाँ पे जो अर्थ है, इसकी विशेषता है, मैंने पीछे करा दिया है, प्लेलिस्ट में आप लोगों को मिल जाएगी, तो आप लोग ज़रूर देखें ताकि अब इन सारे टॉपिकों से आप पूरी तरीके से उसे लिंक कर पाएँ। तो आज प्रमुख विचारक और परिणाम और प्रभाव देखेंगे, और इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट जो एक तरीके से इस साल सॉरी mains में आने की भी संभावना है रूसो को लेके, तो इसे आप ध्यान से देखिएगा। काफ़ी थोड़ा सा इनके विचारों को लेके एक तरीके से समझने वाली बात होती है। और अंतिम में इनसे रिलेटेड जो भी यहाँ पे आंसर राइटिंग हम लोग प्रैक्टिस कर लेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब जो भी यहाँ पे थिंक टैंकर आएंगे, जो भी प्रमुख विचारक आएंगे, ये सब कहीं न कहीं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से जो मानव अधिकार है, ठीक है, फंडामेंटल्स राइट है, इन सारे अधिकारों पे वे काफ़ी जोर देते हैं। तो ये बेसिक क्लियर चीज़ है, तो ध्यान रखिएगा इसे। तो पहला है यहाँ पे रूसो है, यहाँ पे रूसो का चिंतन है यहाँ पे 1712 से लेके 1778 ईस्वी तक। तो देखिए काफ़ी एक प्रगतिशील विचारक के रूप में माने जाते हैं, और इनका जो आप फ्लो चार्ट के माध्यम से विचारों को देख सकते हैं, जैसे जैसे कि प्रकृति पे बल, असमानता पे चोट, राज्य की उत्पत्ति, सामान्य इच्छा का सिद्धांत, उसके बाद विज्ञान हो गया, और उसके बाद से खासकर इन विज्ञान की जो समीक्षा हमें देखना होगा कि किस तरीके से ये विज्ञान को लेकर तर्क देते हैं और कैसे हम लोग इसका एनालाइज समीक्षा कर सकते हैं, और उसके बाद अंतिम में क्या इसका इम्पैक्ट पड़ा इन विचारों का, इसे हम लोग देखेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रकृति पे बल। तो देखिए रूसो जो यहाँ पे प्रकृति पर इतना अधिक बल देते हुए बताते हैं कि प्रकृति पूरी तरीके से स्वतंत्र है और उसी तरीके से मानव भी है, प्रकृति की तरफ स्वतंत्र रूप से जन्म लेता है। लेकिन समस्या क्या आती है यहाँ पे कि मानव तो स्वतंत्र रूप से जन्म लेता है, लेकिन प्रकृति की तरह वो लंबे समय तक स्वतंत्र नहीं रह पाता है। कारण क्या है? तो अपने ऊपर वो भौतिकवादी, ठीक है, भौतिकवादी जो लाइफ स्टाइल होता है, इन सारे चीज़ों से अपने ऊपर वो आवरण ढा लेता है और वह इन जंजीरों में इतना उलझ के रह जाता है कि अब उसे पता ही नहीं है कि हम आज़ाद हैं कि नहीं आज़ाद हैं, ठीक है। कुल मिला के उसकी आज़ादी छीण हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो इसीलिए रूसो यहाँ बताने की कोशिश करते हैं कि अगर आपको आज़ादी चाहिए, स्वतंत्रता चाहिए, तो आप प्रकृति की ओर लौटना चाहिए, ठीक है। प्रकृति की ओर लौटे तब जाके आप इन सारी चीज़ों से मुक्त हो पाएंगे। दूसरी बातें बता रहे हैं असमानता पे चोट, ठीक है। तो पहला तो इन्होंने बताया कि प्राकृतिक असमानता, अब आप लोग बिल्कुल वाकिफ़ होंगे कि जो प्राकृतिक असमानता है, जैसे कि किसी के हाइट ले लीजिए, रंग रूप आकार, ठीक है, ये सब जो आती है प्राकृतिक असमानता के अंतर्गत आती है। लेकिन जो दूसरी चीज़ें यहाँ पे सामाजिक असमानता को लेके बताने की कोशिश करते हैं कि इसमें अमीर गरीब, ठीक है, उसके अलावा जो विभिन्न धर्म और जाति के लोग हैं, ये तो कम से कम जो है प्राकृतिक असमानता नहीं है। ये जो भी ये मनुष्यों के द्वारा लाई गई सामाजिक असमानता है, अगर मनुष्य ने ला, लाया हुआ है इसे, तो मनुष्य ही इसे हटा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से बताने की कोशिश करते हैं कि मनुष्य ने यहाँ पे भी अपने ऊपर कृत्रिम आवरण ढा लिया है, इन बंधनों से युक्त होके, ठीक है, इन भौतिकवादी जीवनों से युक्त होके पूरी तरीके से एक असामाजिक, ठीक है, असमानता वाला समाज का निर्माण कर लिया है। अगर वो इन सब चीज़ों से मुक्त होना चाहता है तो इस कृत्रिम आवरण को हटाना होगा, मीन्स इस सामाजिक असमानता को हटाना होगा। और इस सामाजिक असमानता को ध्यान में रखते हुए अब यहाँ पे पूरे तरीके से उनके विचारों में जो है हमें समाजवाद के जो बीज दिखाई देते हैं, कहीं न कहीं यहाँ पे समाजवाद को भी प्रोत्साहित करते हुए नजर आते हैं। तीसरा है यहाँ पे राज्य की उत्पत्ति और सामान्य इच्छा का सिद्धांत। तो इसमें बताने की कोशिश करते हैं, ठीक है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं लेकिन बिल, बिल्कुल जुड़ी हुई चीज़ें, ध्यान रखिएगा। तो राज्य की उत्पत्ति को लेकर बता रहे हैं कि राज्य की उत्पत्ति क्यों हुई, सबसे पहला तो सवाल ये होना चाहिए। तो पूरे तरीके से रूसो स्पष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि जब मनुष्य के पास पूरी तरीके से संपत्ति की जब अवधारणा आ गई तो उन्हीं मनुष्यों में या मानव में असुरक्षा की भावना आ गई, क्योंकि अब उनके पास संपत्ति आ गई है, अधिक से अधिक धन आ गई है, तो कहीं न कहीं एक सामाजिक असमानता को बढ़ावा दिया जा रहा है, ठीक है, जो प्रगतिशीलता के माधक सॉरी प्रगतिशीलता के मानक में बाधक हो सकता है। तब ये लोग चाह रहे हैं कि क्या चाह रहे हैं, सुरक्षा चाह रहे हैं। अब ये सुरक्षा की तलाश में कहीं न कहीं जैसे कि राज्य हो गया, सरकार हो गया, इन सब की ये स्थापना करते हैं। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे रूसो बताने की कोशिश करते हैं कि मनुष्यों ने राज्य और सरकार को बनाया है, ना कि राज्य सरकार ने मनुष्यों को बनाया है। और इस प्रकार से जब प्रक्रिया आगे बढ़ती है तो व्यक्ति और सरकार के बीच समझौता होता है, ठीक है, कि हम आपको जो भी है टैक्स वगैरह सब देंगे, ठीक है, बदले में आप हमारी एक तरीके से रक्षा कीजिए और सुरक्षा की भावना जो हमारे अंदर आ रही है उसे ख़त्म कीजिए। तो यही है राज्य बनने की प्रक्रिया, राज्य की उत्पत्ति होने का कारण यही है। दूसरा ये बताते हैं, सामान्य इच्छा के सिद्धांत के तहत बताते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति है, अगर उस राज्य को अपने स्वार्थ से, ठीक है, पूरे तरीके से कट के ख़त्म करके अपने जो सामान्य अधिकार है अपने राज्य को सौंप दे, वहीं यहाँ पे सामान्य इच्छा कहलाती है। लेकिन समस्या क्या आती है कि अगर उस राज्य को चलाने वाला कोई प्रतिनिधि है, ठीक है, अगर उस राज्य को चलाने वाला अगर कोई प्रतिनिधि होता है, अगर उस सामान्य इच्छा का वो ख्याल नहीं करे तो इस प्रतिनिधि को हटाया भी जाना चाहिए। तो यहाँ तक तो सब ठीक था। समस्या कब आती है कि अगर मान लीजिए कि ठीक से चलाया नहीं, इसे आप हटा देंगे, लेकिन कई बार क्या होता है कि ये प्रतिनिधि सामान्य इच्छा के नाम पे अपने स्वार्थ की पूर्ति करने लगता है। अपनी स्वार्थ के पूर्ति के क्रम में अब स्वाभाविक है कि जो सामान्य इच्छा का हनन होगा ही होगा। तो इससे क्या होगा कि अब इस प्रतिनिधि में पूरी तरीके से निरंकुशता बढ़ जाएगी। अब जब निरंकुशता बढ़ जाएगी तो कहीं न कहीं सामाजिक गतिशीलता, सामान्य इच्छा का जो सिद्धांत है यहाँ पे हनन होता हुआ भी हमें दिखाई देगा। आगे चल के एक रॉबिस, रॉबिस्कियर आएगा, ठीक है, जो फ्रांस का होता है, जो आतंक का साम्राज्य स्थापित करता है फ्रांस में। तो कुछ ऐसा ना हो जाए। तो इस तरीके से जो रूसो का जो चिंतन है, देखिए पूरी तरीके से और समाजवाद हो गया, ठीक है, प्रजातंत्र हो गया, ठीक है, लेकिन निरंकुशता के बीज उस पर दिखाई नहीं देते हैं। वो तो बिल्कुल एक सामान्य अधिकारों की बात करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रजातंत्र के बीच दिखाई देते हैं, समाजवाद के बीच दिखाई देते हैं, ठीक है, लेकिन निरंकुशता के बीच दिखाई नहीं देते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है यहाँ विज्ञान को लेके। तो विज्ञान को लेके देखिए रूसो ने अपने निबंध, ठीक है, जो विज्ञान एवं कला के प्रति वो बताने की कोशिश करते हैं कि पूरे तरीके से जो ये विज्ञान हो गया, चाहे वो कला हो गया, सामाजिक मूल्यों को दिखाती है, इसमें हमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन यही विज्ञान और कला कहीं न कहीं नैतिक और भ्रष्टाचार को बढ़ावा भी देती है। ये रूसो का विचार है, मेरा विचार नहीं है। चूँकि यहाँ रूसो ने पूरे तरीके से विज्ञान को सामाजिक आर्थिक असमानता का कारण भी माना और इस असमानता को दूर करते हुए खुद बताने की कोशिश करते हैं कि मनुष्य इन सब चीज़ों के चक्कर में पड़ने से क्या होगा, असमानता को बढ़ावा दे रहा है। उससे अच्छा है कि वो प्रकृति की तरफ आए। प्रकृति की तरफ आने से इस असमानता को पूरी तरीके से यहाँ पे कम किया जा सकता है। दूसरा बात बता रहे हैं विज्ञान और कला को लेके। देखिए विज्ञान और कला के लेके कह रहे हैं कि विज्ञान और कला का जितना अधिक विकास हो रहा है, इसका यूज कौन करता है? इसका यूज खासकर वही लोग करते हैं, ठीक है, जो प्रगतिशील है एक तरीके से, जो अधिक धनवान लोग हैं। तो इस तरीके से अब पूरे तरीके से यहाँ पे बता रहे हैं कि विज्ञान और कला कुछ नहीं है, पूरी तरीके से धन का केंद्रण है। यहाँ धन पूरे तरीके से इकट्ठा हो रहा है और इस इसी धन के इकट्ठा होने की वजह से जो सामाजिक गतिशीलता है, सामाजिक असमानता एक तरीके से कहीं न कहीं यहाँ पे बढ़ भी रहा है, ठीक है। तो इसको विज्ञान और कला को लेके भी इनका जो दृष्टि है अपने तर्कों के माध्यम से बताने की कोशिश करते हैं। तीसरा है समाज से कटना। अब विज्ञान को अब देख सकते हैं कि किस तरीके से समाज से कटा जा रहा है। आज के परिप्रेक्ष्य में आप इसे सोच लीजिए कि समाज के जो सभ्यता का विकास के क्रम में विज्ञान से युक्त लोग, ठीक है, मानव समाज के विकास तो प्रेरित करते हैं, लेकिन कहीं न कहीं यहाँ पे जो भौतिकवादी जीवन हो गया, अत्यधिक विज्ञान ने पूरे तरीके से मानव जीवन को सुगम बना दिया है। और जब एक इंसान का जब जीवन इतना सुगम हो जाएगा तो कहीं ना कहीं देखिए वो अपने आप में सिमटता चला जाएगा कि जब दूसरे से उसकी आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी तो दूसरों से हेल्प क्यों लेगा, बातचीत क्यों करेगा। तो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इससे जो मनुष्य है पूरे तरीके से कटता चला जा रहा है और इसका परिणाम क्या निकल रहा है, तो जो मनुष्य है शेष समाज से कट जा रहा है और समाज से कटते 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 वो अलग हो जा रहा है और फिर वही प्रक्रिया आ जाती है जो मध्यकालीन विश्व में दिखाई देती है, सामंतीकरण की प्रक्रिया, कि अब बैठे बैठाए सब कोई मिल रहा है तो हमें समस्या क्या है, हम भी यहीं लाइफ जिएंगे। तो इस प्रकार वे अपने तर्कों के माध्यम से बताने की कोशिश कर रहे हैं। और तीसरा ये चोट कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ये फ़ायदा को लेके, विज्ञान के फ़ायदा को लेके बता रहे हैं, ठीक है, फ़ायदा एक्चुअली है नहीं, अभी आप लोग समझ में आएगा कि ये जो फ़ायदा है आम जनमानस को कभी नहीं मिलता है विज्ञान का। इसका फ़ायदा तो सरकार उठाती है, ताकतवर लोग उठाती है, और इससे भी क्या हो जाता है कि सामाजिक असमानता बढ़ती हुई नज़र आती है। तो कुल मिला के अब विज्ञान को लेके अगर हम लोग समीक्षा की बात करें, देखिए यहाँ पे समीक्षा का मतलब यही होता है कि सकारात्मक नकारात्मक टर्म में जो भी हो, ठीक है, अगर चीज़ आपको अच्छा लगे अच्छा बोले, ख़राब लगे तो ख़राब बोलिए। फिर अब समीक्षा के माध्यम से यहाँ पे कहा जा रहा है कि देखिए विज्ञान है, ठीक है, अब विज्ञान है यहाँ पे ये कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इसी विज्ञान की जो देन है यहाँ पे औद्योगिक क्रांति है, और इसी विज्ञान की जो देन है एक तरीके से परमाणु बम जैसे खतरनाक हथियार है। तो इसीलिए सिर्फ और सिर्फ विज्ञान को उत्तरदायी ठहरा जाना कि ये असमानता का कारण है, ये सरासर गलत है।
बल्कि विज्ञान के लिए, ठीक है, तो ये लोग उत्तरदायी हैं, ठीक है, जो प्रजा, जो लोग हैं, ये उत्तरदायी हैं कि इस विज्ञान का वे लोग उपयोग कैसे कर रहे हैं। तो डिपेंड करता है इसका उपयोग कैसा किया जाए। और विज्ञान जो है सिर्फ इसका नकारात्मक प्रभाव ही नहीं पड़ता है, बल्कि आज के समय सोच लीजिए कि अगर संचार क्रांति का साधन आ रहे हैं, ठीक है, पूरी तरीके से देखिए बचाव का रास्ता भी यह अपनाता है। जैसे कि बड़ी बड़ी पार्टियां हो गई, ठीक है, बैंक जो भी हो गया, अभी नीरव मोदी को आप ले, ले सकते हैं, ठीक है, माल्या को ले सकते हैं कि अगर ये विज्ञान नहीं होता तो जो भी इतने बड़े बड़े जो स्कैम हो रहे हैं उसका पता कैसे लग पाता। तो कहीं न कहीं यहाँ पे समीक्षा में इन सारी बातों को बताना काफ़ी ज़रूरत है कि विज्ञान का इम्पैक्ट दोनों है, नकारात्मक के टर्म में भी और सकारात्मक टर्म में भी, डिपेंड करता है कि आदमी इसका यूज कैसे करता है। और अंत में जो इनके विचारों का जो प्रभाव है, देखिए पहला तो है कि मानव स्वतंत्रता, ठीक है, जो मानव अधिकारों पे इन्होंने इतना अधिक बल दिया है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे उनके विचारों को लोकप्रियता भी मिली है। और दूसरी है कि रूढ़िवादी व्यवस्था हो गया, ठीक है, सामंतीकरण की जो प्रक्रिया थी उस पर काफ़ी चोट किया है। और तीसरा है इन्होंने स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व आदि का काफ़ी प्रसार किया। और यहीं आगे चल के कहीं ना कहीं फ्रांस की क्रांति का नारा भी बनता है कि हम सब समान हैं, हमको स्वतंत्रता मिलना चाहिए, ठीक है, समानता मिलना चाहिए, बंधुत्व मिलना चाहिए। आगे चल के हम लोग देखेंगे कि फ्रांस की क्रांति में किस तरीके से लोग अपनी आवाज़ों को बुलंद कर रहे हैं। और कुल मिला के इनके जो विचार में जो थिंक टैंक है, आदर्श समाज की, एक आइडियल समाज की ये लोग बात कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा यही है रूसो। दूसरा है यहाँ पे वोल्टेयर, काफ़ी एक प्रगतिशील विचारक, एग्रेसिव विचारक के रूप में इन्हें जाना जाता है। तो इनके जो विचार का जो मुख्य बिंदु है पूरे तरीके से ईश्वर को, ठीक है, एक तरीके से धार्मिक कर्मकांड को इन्होंने बनाया है। पहला ही स्टेटमेंट आप लोग समझ जाएंगे कि ईश्वर ने मानव को बनाया है या मानव ने ईश्वर को बनाया है, ठीक है। तो इनका जवाब आता है चाहे वो धर्म हो या ईश्वर हो, ये सब क्या है, मनुष्य के भय का परिणाम है। अगर मनुष्य डरे नहीं, भय नहीं करे, ठीक है, तो कभी ये चीज़ आती ही नहीं। और ये इसी भय का जो परिणाम है मनुष्य का जम के शोषण होता भी है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरे तरीके से धर्म के माध्यम से जो भी शोषण हुआ है उन पहलुओं पे ये प्रकाश डालने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे बताने की कोशिश करते हैं कि मानी मानवीय स्वतंत्रता का जो पक्ष है पूरे तरीके से तत्कालीन जो चर्च व्यवस्था और उसके नाम पर इन्होंने पूरी तरीके से चोट की। और इस प्रकार से इन्होंने बताया भी कि कोई ऐसा धार्मिक संप्रदाय नहीं है कि जो भी आप लोग धर्म को मानते हैं, हर एक धर्म को उठा के देख लीजिए कि कहीं न कहीं कोई ऐसा धर्म नहीं है कि जिसमें एक व्यक्ति का लहू खून न, न बहा हो, ठीक है। तो धर्म को पूरे तरीके से उत्पीड़न का आधार भी मानते हैं। और लास्ट में चूँकि यूरोप में उस समय जो चर्च व्यवस्था थी, चर्च व्यवस्था पे इन्होंने खतरनाक चोट किया है। बताते हैं कि एक ही ईसाई तो बचा था जिसे पूरी तरीके से सूली में चढ़ा दिया गया, अर्थात उसने वर्तमान में जो चर्च व्यवस्था एवं पोप जो भी हो गया, पादरी हो गया, उन लोगों पे पूरी तरीके से प्रश्न चिन्ह लगाया। और इसी क्रम में उसने बताया, ठीक है, वोल्टेयर ने, कि हर उस बदनाम चीज़ को बदल दो जो हमारे प्रगतिशील समाज में बाधक बनता है। तो ये है आक्रामक विचार, और इस विचार से उन्होंने पूरी तरीके से उस सामंतीकरण की व्यवस्था को, उस चर्चकालीन व्यवस्था को, उस निरंकुश राजतंत्र पे इन्होंने पूरी तरीके से चोट की। और साथ में व्यक्ति के स्वतंत्र को पूरी तरीके से महत्व देते हैं और इसके संदर्भ में बताते हैं कि व्यक्ति के स्वतंत्र को महत्व मिलना चाहिए और यहाँ पे राजतंत्र की जो शक्ति है पूरी तरीके से सीमित होना चाहिए और जो भी संविधान है यहाँ पे, ठीक है, राजतंत्र का समर्थक होना चाहिए और इस संविधान के अंतर्गत जो भी अब कानून बनाए जा रहे हैं वो सरल भाषा में होना चाहिए, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य यही है कि राज्य जो होना चाहिए मनुष्य की देख रेख के लिए होना चाहिए, ना कि मनुष्य की जो मानव अधिकार हैं, जो राइट्स हैं, उनको सीमित करने के लिए होना चाहिए। और जो भी यहाँ पे अब इसको नियंत्रित करने के लिए संविधान है, ठीक है, क्योंकि जो भी नियम कानून बनेंगे यहीं से बनेंगे, तो संविधान को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कानून जो है, ठीक है, पूरे तरीके से सरल भाषा में हो और सरल भाषा के तहत जो भी अब दंड अपराध जो भी यहाँ पे किया जा रहा है एक अनुपात में होना चाहिए और सबके लिए बराबर भी होना चाहिए। तो इस तरीके से इन्होंने पूरे तरीके से देखिए यहाँ पे अन्याय हो गया, ठीक है, क्रूरता हो गया, विशेष अधिकार हो गया, धार्मिक कर्मकांड हो गया, भ्रष्टाचार हो गया, इन सब के खिलाफ इन्होंने तार्किक रूप से पूरे तरीके से ख़त्म करने की बात की। तो ये था वोल्टेयर का जो प्रगतिशील जो विचार था, ठीक है, पूरी तरीके से यही था। और इन्हें अठारहवीं सदी का यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना होती है, ठीक है, कि अठारहवीं सदी को इसीलिए यहाँ पे वोल्टेयर युग के नाम से जाना भी गया है, क्योंकि इतने फायर जो इनका स्पीच है, इतना एक तरीके से इनके जो विचारों में जो आक्रामकता जो हमें दिखाई देती है, वोल्टेयर युग से नाम, सॉरी, वोल्टेयर युग के नाम से जाना भी जाता है। और कुछ लोग बोलते हैं यहाँ पे कि वोल्टेयर जिस युग में रह रहा था वो इतना अधिक एक तरीके से प्रगतिशील था कि वो युग ही एक तरीके से पीछे चल रहा था, ठीक है। मीन्स कहने का तात्पर्य है कि जो वोल्टेयर थे कहीं जिस युग में रह रहे थे उस युग से उनकी जो सोच थी कहीं आगे थी, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन बनने की संभावना होती है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है यहाँ पे काफ़ी फेमस इमानुएल कांट, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1724 से लेकर 1804। तो इन्होंने पूरे तरीके से नैतिक संकल्प की अवधारणा पे पूरे तरीके से बल दिया। तो इन्होंने भी नैतिक संकल्प के तहत पूरे तरीके से एक प्रगतिशील विचारों की अवधारणा रखी और उसके तहत ये बताने की एक कोशिश कर रहे हैं कि दूसरों को नुकसान कभी नहीं पहुंचाना चाहिए। इनका मेन जो थीम है इनके विचारों का यहीं पे जाके फंसा हुआ, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। तो दूसरों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए और इसके तहत पूरे तरीके से कांट ने नैतिक संकल्प की जो अवधारणा पूरे तरीके से प्रस्तुत की और साथ में यह भी कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को, ठीक है, जो प्रत्येक व्यक्ति को यदि नैक सॉरी नैतिक संकल्प के आधार पर जीवन जीता है तो उसकी स्वतंत्रता पूरी तरीके से अक्षुण्ण रहेगी और पूरे तरीके से जो उसके जो भी अधिकार से राइट है सार्वभौमिक रहेंगे, उसे कोई एक तरीके से छेड़छाड़ नहीं कर सकता है। तो ये स्वाभाविक सी बात है कि आज के समाज में आप देख लीजिए कि जो भी व्यक्ति है अगर किसी दूसरे को परेशान नहीं करता है तो ऐसी बहुत रेयर केस ही आता है कि उसे कोई समस्या होती हो। तो बिल्कुल ये वही बात है, ठीक है, कि नैतिक संकल्प अगर आप खुद अच्छे हैं, ठीक है, तो उम्मीद है कि दूसरा भी कोई आपको परेशान नहीं करेगा। तो इसके तहत नेक्स्ट ये बताने की आप एक कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, कि मानव स्वतंत्रता के लिए राज्य के अस्तित्व की पूरे तरीके से इन्होंने बात को स्वीकार किया। अब याद करिए कि किस तरीके से कांट ने सॉरी रूसो ने बतलाया हुआ था, ठीक है, कि राज्य को बनना चाहिए, ठीक है, और राज्य के बनने के बाद जो भी उसकी जो प्रक्रिया है कि किस तरीके से मैंने बताया था आपको थोड़ी देर पहले कि जो वहाँ के लोग होते हैं, जो प्रजा होती है, अपनी सुरक्षा के लिए अपने अधिकार को उस राज्य को सौंपती है। तो यही ये बात यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मानव स्वतंत्रता के लिए राज्य के अस्तित्व की बात इन्होंने पूरी तरीके से स्वीकारा, लेकिन इनमें उनका जो तर्क था पूरी तरीके से यह था कि जो राज्य का प्रयास होना चाहिए मानव स्वतंत्रता के लिए बाधित होना नहीं चाहिए। यहाँ पे मानव स्वतंत्रता के लिए पूरी तरीके से बाधित नहीं होना चाहिए। वस्तुतः जो राज्य का कार्य केवल मानव को ध्यान रखिएगा और अन्य मानकों से, ठीक है, और सॉरी अन्य मानवों से होने वाली समस्याओं से उसे बचाना होता है। तो ये जो राज्य की अवधारणा को जो प्रस्तुत किया जा रहा है, देखिए बिल्कुल ये प्रगतिशील उस समय के संदर्भ में, चूँकि यूरोप जो उस मध्यकालीन स्वरूप से जो निकला हुआ था, जो कितना खतरनाक तरीके से इम्पैक्ट डाला हुआ था, अब वहाँ से लोग निकल रहे हैं तो जो भी विचार दे रहे हैं पूरा प्रैक्टिकल विचार है, चुन चुन के लोग निकाल के दे रहे हैं। दूसरा, इन्होंने भौतिकवाद का विरोध किया, ठीक है, रूसो के विचार से काफ़ी यहाँ पे भी एक तरीके से मिलता हुआ नज़र आ रहा है। तो इसके तहत हम लोग देखते हैं कि ये क्या, क्या बताने की कोशिश करते हैं। तो कांट ने पूरे तरीके से जो भौतिकवाद का जो विरोध किया, उनके पीछे इनके जो तर्क था, इन्होंने बताया कि जो मनुष्य की जो आत्मिक शक्ति होती है उसके भौतिक शक्ति की अपेक्षा कहीं गुना, ठीक है, कहीं बहुत अधिक ही महत्वपूर्ण है। ऐसा भी होता है आदमी, ठीक है, हमारे भी समाज में होता है कि भौतिक, ठीक है, सुखों की चाहत में मनुष्य भले ही कितना परेशान क्यों ना हो जाए, ठीक है, वो अपने आत्मिक शक्ति को पूरे तरीके से खो बैठता है। मैंने उसमें एक तरीके से कहते हैं ना कि आत्मा को चैन नहीं मिलना। कारण क्या होता है? भौतिक सुख होता है, ठीक है। अब इस भौतिक सुख में कितने प्रकार के भी सुख जुड़ जाएंगे, तो कुल मिला के यही यहाँ पे बात की जा रही है कि भौतिक सुविधाओं के प्राप्ति के दौर में जो है मानव अपनी पूरी तरीके से आत्मिक शक्ति और इच्छाओं को छोड़ देता है। और यही तो कारण है समस्याएं उत्पन्न होती है कि इन भौतिकवाद के चक्कर में, इन भौतिक चीज़ों को पूरा करने के लिए मानव अब दिन रात दौड़ रहा है। पूरा आदमी रोबोट बन चुका है, मशीन बन चुका है। और इसलिए जो कांट है इसका विरोध करता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। मानव को हमेशा, ठीक है, भौतिकवाद से अधिक अपने आत्मा, ठीक है, अपने आत्मिक शक्तियों का उसे समर्थन करना चाहिए। तीसरा बता रहे हो अंतर्राष्ट्रीय युद्धों के विरुद्ध, ठीक है। चूँकि अब यहाँ पे समझने वाली बात है कि कितने युद्ध हुए, देखिए मध्यकाल में देखेंगे धर्म युद्ध के नाम पे कई सौ वर्षों तक चलने वाला युद्ध था, ठीक है। और एक तरीके से ईसाई, ठीक है, उसके अलावा जो मुस्लिम हो गए उनके विरुद्ध कितने लंबे समय तक चला। तो अब यहाँ पे वही ये बात दोहराने की कोशिश कर रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय युद्धों के विरुद्ध ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यह जो युद्ध होता है पूरी तरीके से मानव पे स्वतंत्रता के पूरे तरीके से नकारात्मक प्रभाव डालता है। तो इस तरीके से ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर इन युद्धों को रोकना है हमें, ठीक है, अगर इन युद्धों को हमें रोकना है तो इनके ऊपर, राज्य के ऊपर एक अंतर्राष्ट्रीय संकल्पना, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संकल्प की परिकल्पना होनी चाहिए, जिससे कि राज्यों के निरंकुशता पर पूरी तरीके से अंक अंकुश लगा सके। तो जैसे कि आज के समय में जो भी इंटरनेशनल बॉडी है उसके संदर्भ में आप इसे समझ सकते हैं कि कोई भी समस्या हो वहाँ पे जाइए, यूएनए वगैरह में जाइए, ठीक है, वहाँ पे अपनी बातों को रखिए, जिससे कि आपकी समस्या का यहाँ पे समाधान हो जाए। तो कुल मिला के यहाँ पे जो अंतर्राष्ट्रीय संकल्प की जो परिकल्पना की जो बात कर रहे हैं, ठीक है, ये राज्यों के निरंकुशता पर अंकुश लगाने की बात कर रहे हैं। क्योंकि होता क्या है कि जब भी दो राज्य यहाँ पे, फर्स्ट है, ठीक है, सेकेंड है, राज्य लड़ेंगे लड़ेंगे, ठीक है, जो भी इनके प्रॉब्लम है, लेकिन समस्या किनको होती है, यहाँ पे जो लोग हैं, जो प्रजा हैं, ठीक है, जो नागरिक है, समस्या इनको होती है, इनके जो नागरिक अधिकारों का पूरी तरीके से यहाँ पे हनन होता है। तो ऐसा ना हो, यही तो बता रहे हैं नैतिक संकल्प के तहत, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट है यहाँ पे Montesquieu, ठीक है, ये भी एक काफ़ी प्रगतिशील विचारक के रूप में है। तो इन्होंने भी पूरे तरीके से मानव अधिकार पे बल दिया और इसके तहत ये बताने की कोशिश कर रहे हैं शक्ति के पृथक्करण को लेके। ध्यान रखिएगा, अभी शक्ति के पृथक्करण के तहत इन्होंने पूरे तरीके से बताया कि जब तक इसका पृथक्करण नहीं हो जाता है, तो जब तक इसका एक तरीके से डिवाइडेड नहीं हो जाता है, तब तक ये उस राज्य में निरंकुशता पूरे तरीके से बरकरार रहेगी। तो निरंकुशता पे भी पूरी तरीके से चोट कर रहे हैं और बता रहे हैं कि इसका एक ही कारण है कि इसको पूरी तरीके से क्या किया जाए, बांट कर बांट दिया जाए, चाहे जो भी विधायिका हो, कार्यपालिका हो, न्यायपालिका हो, इसी से एक तरीके से जो निरंकुशता से हम लोग बच सकते हैं या फिर उस राज्य के हाथ में ये निरंकुशता नहीं आएंगी। और आगे चल के इसी चिंतन का एक तरीके से जो अमेरिकी संविधान में है पूरी तरीके से प्रभाव हमें दिखाई भी देता है। अब अंतिम और लास्ट है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका अब कुल मिला के प्रबोधन काल का हम लोग यूँ कह ले कि इसकी समीक्षा, ठीक है, इसका जो महत्व है, तात्पर्य है, ठीक है, कुल मिला के इसका प्रभाव क्या पड़ा पूरे यूरोप में या पूरे विश्व में। तो आइए हम लोग बारी बारी से देखते हैं, ठीक है, इतने सारे प्रभाव जो देख रहे हैं exam के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे जो बात की जा रही है, ठीक है, तो प्रबोधनकालीन चिंतकों ने पूरे तरीके से मानवाधिकार हो गया, ठीक है, स्वतंत्रता हो गया, समानता हो गया, बंधुत्व की बात कर लोगों को अपने अधिकारों के प्रति पूरे तरीके से यहाँ पे सचेत किया, जिससे कि निरंकुश राजतंत्र के विरुद्ध लोगों को जागरूक किया गया। और इसी क्रम में जनता ने अपने अधिकारों की बात की और लोकप्रिय सरकारों के गठन का मार्ग भी प्रस्तुत प्रशस्त हुआ। जैसे कि एक तरीके से आप अमेरिकी क्रांति को ले सकते हैं और अमेरिकी क्रांति की जो थोड़ी मोड़ी जो ऊर्जा बोला जाता है कि कहाँ लग गया, फ्रांस की क्रांति में हो गया है। तो फ्रांस की क्रांति का तो यही तो आधार है, स्वतंत्रता हो गया, समानता हो गया, बंधुत्व हो गया। तो कहीं ना कहीं जो इम्पैक्ट तो पड़ ही रहा है। और दूसरा यहाँ पे आप देख भी सकते हैं अमेरिकी क्रांति पर प्रभाव, ठीक है। अब अमेरिकी क्रांति का भी प्रबोधन काल के चिंतकों का पूरे तरीके से प्रभाव देखा जा सकता है। वस्तुतः प्रबोधन के चिंतनों चिंतकों से प्रेरित होके ही यहाँ पे कुछ वहाँ पे जैसे कि टॉपेस पेन है, ध्यान रखिएगा काफ़ी प्रमुख थिंक टैंकर हैं टॉपेस पेन, अमेरिकी बुद्धिजीवी हैं। तो इन्होंने पूरी तरीके से क्या किया कि जब अमेरिका में, ठीक है, एक तरीके से अमेरिका जो अमेरिका का जो पश्चिमी सॉरी पूर्वी जो तट था यहाँ पे, ठीक है, जो भी यहाँ पे न्यूयॉर्क, वाशिंगटन डीसी वगैरह, ठीक है, ध्यान रखिएगा कनाडा तक का, ये पहले क्या था, ब्रिटेन का उपनिवेश था, ठीक है। ग्यारह बारह जो अमेरिका के जो प्रांत होते हैं ब्रिटेन का उपनिवेश होते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे टॉपेस के एक प्रबोधनकालीन विचारों के माध्यम से ये बताने की कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं जो ब्रिटेन है अमेरिका का शोषण कर रहा है। तो इस तरीके से इन्होंने औपनिवेशिक मूलक जो चेहरा है ब्रिटेनों का एक तरीके से अमेरिकियों के सामने लाया और इस तरीके से अमेरिकी स्वतंत्रता के पश्चात वहाँ बने संविधान में भी, जैसे कि अभी Montesquieu ने बोला हुआ था, विधायिका, कार्यपालिका, ठीक है, ये सब अलग अलग पिलर में होना चाहिए। तो वहाँ हम देखते ही देखते हैं कारण क्या है, कारण तो यही तो है यहाँ पे, ऐसा थोड़े है कि वहाँ पे कुछ चमत्कार हो गया, ठीक है। तो संविधान में उनके जो शक्ति का पृथक्करण दिख रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पे इन थिंक टैंकरों का भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता हुआ हमें नज़र आ रहा है। दूसरा यहाँ पे फ्रांस की क्रांति का मानसिक आधार, ठीक है, तो आप ध्यान रखें यहाँ पे कि जो भी प्रबोधन के विचारकों ने फ्रांस की क्रांति का पूरे तरीके से मानसिक आधार तैयार किया, क्योंकि अमेरिकी क्रांति तो भले हो गई, लेकिन जियोग्राफिकल लोकेशन आप देखिए कि अमेरिकी क्रांति होते होते वहाँ पे अलग इन क्षेत्रों में आके यहाँ पे जो भी हो रही है, ठीक है, और यूरोप तो पूरे तरीके से जो प्रबोधन काल का जो युग चल रहा है यूरोप में ही चल रहा है, तो स्वाभाविक है कि यूरोप में अधिक इम्पैक्ट डालेगा भी डालेगा। और यही होता भी है कि पूरे तरीके से यूरोप में जो फ्रांस की क्रांति का मानसिक आधार तैयार किया, और इसी तरह आर्थिक क्षेत्र में भी प्रबोधन के विचारों से मुक्त अर्थव्यवस्था को पूरी तरीके से लोकप्रियता भी मिली। और वस्तुतः प्रबोधन के चिंतकों ने कहा कि प्रकृति की तरह मानव भी स्वतंत्र रहे, और इसी आधार पर आगे चल के एडम स्मिथ जैसे विचारकों ने मुक्त अर्थव्यवस्था की बात की और कहा कि प्रकृति की तरह बाजार के नियम भी स्वतंत्र है। ये प्रगतिशील विचार है। और यहीं चल के आगे अब अमेरिका को पहले बहुत मनाने की कोशिश करता है ब्रिटेन, ठीक है, बहुत लालच देखा, देखेंगे लोग बोस्टन टी पार्टी वगैरह भी होगा यहाँ पे, लेकिन अंततः जीत किसकी होती है? मुक्त, ठीक है, मुक्त व्यापार की, कि हम लोग व्यापार करेंगे लेकिन कोई उपनिवेश बन के नहीं, हम लोग आपसी बराबरी का व्यापार हमारा होगा। तो ये है। नेक्स्ट यहाँ पे वैज्ञानिक खोज, अब इसकी तो बहुत अधिक एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो वैज्ञानिक क्षेत्र में भी यहाँ पे प्रबोधन के चिंतकों ने अनेक खोज को सामने लाया, जैसे कि औद्योगिक क्रांति हो गया। औद्योगिक क्रांति का जो मार्ग प्रशस्त हुआ इंग्लैंड में ही क्यों हो गया, कारण हम लोग वहाँ पे देखेंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे देखना है कि हमें औद्योगिक क्रांति हम लोगों ने एक तरीके से इंग्लैंड में ही करवाया, इसके बहुत पीछे बहुत सारा रीजन भी है। नेक्स्ट यहाँ सामाजिक क्षेत्रों को लेके देखिए, अब सामाजिक क्षेत्र में जो है हमेशा किसी भी, ठीक है, ये अभी चूँकि स्टार्टिंग है तो मैं आप लोग बता दूँ जी, मध्य वर्ग की जो भूमिका होगी ना, अभी जितने भी क्रांति होंगे कहीं ना कहीं सबसे इम्पोर्टेंट होंगे। तो आप लोग इसे एकदम स्पष्ट कर लीजिएगा कि मध्य वर्ग है, चूँकि जो भी समाज में है यहाँ पे, ठीक है, जो उच्च वर्ग है, उच्च वर्ग है, उसके बाद जो मध्य वर्ग है, उसके बाद जो निम्न वर्ग है, तो देखिए इनकी जो संख्या होती है बहुत अधिक नहीं होती है, पावरफुल लोग होते हैं। मध्य वर्ग की जो सं, जो संख्या होती है काफ़ी ठीक ठाक होती है, और निम्न वर्ग की जो संख्या होती है सबसे अधिक होती है। लेकिन समस्या क्या है कि निम्न वर्ग के लोग, ठीक है, इतने आसानी से, ठीक है, या फिर उनकी बातों को पहुंचाने वाला ऊपर कोई जल्दी होता नहीं है, ठीक है। जो भी यहाँ पे राज्य है, सरकार है, अब इनकी जो अगुवाई करता है आगे चल के, यही मध्य वर्ग करता है, चाहे वो फ्रांस की क्रांति हो गई, अमेरिकी क्रांति हो गई, या फिर रूस की क्रांति हो गई। ध्यान रखिएगा इन सारी चीज़ों को। तो यहाँ पे जो बात की जा रही है सामाजिक क्षेत्र में पूरे तरीके से मध्य वर्ग की भूमिका बढ़ी, फलतः वो भी एक तरीके से शक्ति संपन्न हुआ और ऐसे में विज्ञान के आविष्कारों का जो लाभ हुआ इस वर्ग के, ठीक है, अधिकतर लोगों तक पहुंचा और फलतः जो एक तरीके से सामाजिक विषमता भी यहाँ पे बढ़ती हुई हमें नज़र आ रही है। तीसरा है यहाँ पे यूरोप के शासकों ने उदारवादी नीति अपनाने का प्रयास किया। अब ये लोग क्यों नहीं करें, अब इतने सारे विचारों के माध्यम से अब लोगों की आंखें खुली की खुली रह गई हैं, लोग सब अपने अधिकारों के प्रति धीरे-धीरे जागरूक हो रहे हैं। तो स्वाभाविक है कि शासक भी कहीं न कहीं थोड़ा सा अगर फ्लेक्सिबल लचीला रुख नहीं अपनाएंगे तो उन्हें समस्या आएगी ही आएगी। तो 18वीं सदी के जो प्रबोधन के चिंतन से पूरे तरीके से प्रेरित होके यूरोप शासकों ने, जो भी यूरोप के शासक हैं वहाँ पे फैले हुए हैं, उन्होंने भी उदारवादी नीति अपनाने का प्रयास किया और इस क्रम में बहुत सारे एग्जाम्पल जिसे कि प्रसा हो गया, ठीक है, फ्रेडरिक महान हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, इन सारे शासकों ने बिल्कुल फ्लेक्सिबल रुख अपनाते हुए ताकि अब हमारे खिलाफ लोगों की जो हिंसाएं हैं उमड़ ना जाएं, तो थोड़ा सा इन लोग, लोगों ने एक फ्लेक्सिबल रुख अपनाते हुए लोगों को कुछ अधिकार भी दिए। और इसके अलावा हम लोग देखते हैं कि कुछ अंतिम जो यहाँ पे क्वेश्चन आंसर, ठीक है, तो अंतिम में यहाँ कुछ हम लोग आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर लेते हैं, ठीक है। ये दो, ये सॉरी, ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, देखिए exam में एक तरीके से मेरे ख्याल से इस साल का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसे आप लोग मार्क जरूर कीजिएगा, इसकी आने की संभावना सबसे अधिक है। तो जो क्वेश्चन है रूसो को लेके है कि रूसो के चिंतन में समाजवाद, प्रजातंत्र एवं निरंकुशता के बीच दिखाई पड़ते हैं, टिप्पणी कीजिए। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। समाजवाद की बात कर रहा है, रूसो ने किया था, प्रजातंत्र की रूसो ने बात किया था, ठीक है। समाजवाद किस तरीके से मनुष्य ने एक राज्य की उत्पत्ति किया। दूसरा यहाँ पे सामान्य हितों की, ठीक है, बात करते हुए उसने प्रजातंत्र की भी बात की। लेकिन तीसरा क्या उसने निरंकुशता की बात की थी, तो आप एक बार थोड़ा सा लेक्चर सुनिएगा तब आप लोगों को पता लग जाएगा। उसने निरंकुशता की बात सॉरी बात नहीं की थी, लेकिन कहा जा रहा है कि इन तीनों के बीच दिखाई पड़ते हैं, टिप्पणी कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आंसर कैसे लिखें, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि अब कितने शब्दों में पूछा जा चुका, आ, पूछा जा रहा है। जैसे कि यूपीएससी वगैरह में होता है 200, ठीक है, मैक्सिमम है यहाँ पे, लेकिन इसको अब डिपेंड करता है कि आप इसको कितना आप खींच सकते हैं। तो पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं भूमिका और परिचय के माध्यम से, ठीक है। और भूमिका और परिचय के माध्यम से यहाँ पे आप पूरे तरीके से थोड़ा सा तीन चार लाइन के, ठीक है, तीन चार जो वाक्य होता है उसके हिसाब से आप बताने की कोशिश कीजिए, ठीक है, कि रूसो की भूमिका क्या थी, कुछ उसके विचारों के माध्यम से, कुछ उसके जो सामाजिक, ठीक है, जो आधार है उसके माध्यम से उसे बताने की कोशिश कीजिए। और दूसरा यहाँ पे जो बात की जा रही है यहाँ पे समाजवाद के बीच, ठीक है, अब समाजवाद के जो बीज दिखाई देते हैं किन किन उनके विचारों पे दिखाई देते हैं, जैसे कि उसने प्रकृति पे बल दिया था, असमानता पे चोट किया था, और उसके अलावा जो विज्ञान था, कहीं ना कहीं विज्ञान को भी रूसो ने आधार माना ही था, ठीक है, कि ये भी कहीं ना कहीं यहाँ पे समाजवाद को प्रभावित कर रहे हैं, तो उसे आप पॉजिटिव सेंस में दिखाएं, ठीक है, या फिर अगर नकारात्मक सेंस भी दिखा रहे हैं तो उसका आप एक्सप्लेन करें थोड़ा सा। और उसके बाद से नेक्स्ट है यहाँ पे जो प्रजातंत्र की बात की जा रही है यहाँ पे, ठीक है, कि जैसे मैंने बताया था कि अगर एक जो व्यक्ति है, एक प्रजा है, ठीक है, यहाँ पे, तो जो अपने अधिकारों की रक्षा के लिए अगर किसी प्रतिनिधि का चुनाव करती है, ठीक है, तो वही तो होती है प्रजातंत्र, ठीक है, डेमोक्रेसी जो जिसे बोला जा रहा है। तो यही है सामान्य इच्छा के सिद्धांत कि जब व्यक्ति अपने स्वार्थ से पूरे तरीके से रहित होकर जब अपने अधिकारों को राज्य को सौंप देता है। लेकिन यहाँ पे कुछ समस्या आ जाती थी, और वो क्या कि यही जब प्रजातंत्र, ठीक है, जो प्रतिनिधि के रूप में यहाँ पे मौजूद है, अगर इसने जो सामान्य जनमानस की हितों की बातों का पूरे तरीके से ध्यान नहीं दिया तो ये लोग तो इसे हटा सकते हैं। समस्या कब आती है कि ये प्रतिनिधि सामान्य हितों की बात करते हुए अगर अपने स्वार्थों की पूर्ति करने में लग जाए, और अपने स्वार्थों की जब हितों की पूर्ति करने में लग जाएगा तो उस पर क्या आ जाएगी, निरंकुशता आ जाएगी, ठीक है। अब यही निरंकुशता का खेल यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, ठीक है, समाजवाद को हमने बता दिया, प्रजातंत्र को बता दिया पॉजिटिव सेंस में, अब निरंकुशता को जो बताना है पूरी तरीके से यहाँ पे स्वास्थ्य पूर्ति पे, ठीक है, और यहाँ पे निरंकुशता पे मानवता पे बल जो है पूरी तरीके से लग नहीं पाएगा, जिससे कि समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो इस तरीके से आप टिप्पणी में कर सकते हैं, ठीक है, कि रूसो ने मानव अधिकारों पे बल किया, बल दिया, समाजवाद पे बल दिया, प्रजातंत्र पे बल दिया, ठीक है, लेकिन उसने कभी निरंकुशता पे बल नहीं दिया, उसने निरंकुशता पे पूरी तरीके से चोट किया। तो इस तरीके से अब डिपेंड करता है, ठीक है, कि अब कितने शब्दों में इसे आपको लिखना है, जितना अधिक शब्द हो, ठीक है, खासकर आप समाजवाद को, प्रजातंत्र को, निरंकुश को, ठीक है, इसे आप खींच भी सकते हैं और शॉर्ट भी कर सकते हैं, लेकिन अधिकतर जो भी करना है आपको यही करना है, ध्यान रखिएगा। और टिप्पणी है अंत में निष्कर्ष के रूप में, ठीक है, तीन चार वाक्यों में इसे भी आप कंप्लीट कर सकते हैं।
नेक्स्ट है हमारा, ठीक है, वह भल्ट सॉरी वह वोल्टेयर था, ठीक है, यहाँ पे वोल्टेयर आप लगा के चलिएगा कि प्रबोधन के युग में रह रहा था किंतु युग स्वयं प्रबुद्ध नहीं था। तो देखिए अब वोल्टेयर का नाम जैसे आए आप धर्म को लेके, चर्च व्यवस्था को लेके जिस तरीके से वोल्टेयर ने एक तरीके से उस पर कटाक्ष किया, यहाँ पे वो चीज़ हमें जानने की ज़रूरत होती है। तो बिल्कुल यहाँ पे देखिए रटने वाला कोई सिस्टम है नहीं, थोड़ा सा अगर आपको ध्यान आता है लिखिए, नंबर आपको ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप प्रबोधन का अर्थ लिख दीजिए, ठीक है, रूसो में भी आप प्रबोधन का अर्थ डाल सकते हैं, या प्रबोधन का अर्थ तीन चार वाक्यों में उसे सीमित करने की कोशिश कीजिए। और उसके बाद जो वोल्टेयर का जो विचार है, ठीक है, जो भी इसके विचार है पूरा आप यहाँ पे कॉपी कर दीजिए, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। लेकिन विचारों के माध्यम से जो भी उसके जो विचार, आक्रामक विचार जो भी है यहाँ पे, ठीक है, जैसे कि मानव अधिकार की बात करता है, स्वतंत्रता की बात करता है, ठीक है, चर्च व्यवस्था पे किस तरीके से वो चोट करता है कि यही तो मूल जड़ है, धार्मिक व्यवस्था यही तो मूल जड़ है, किस तरीके से बताता है कि ऐसा कोई धर्म संप्रदाय नहीं होगा जिसने अपना खून नहीं बहाया होगा। तो सबका अगर जड़ यही है, अगर इसी को उखाड़ के फेंक दिया जाए तो चीज़ें ठीक हो सकती हैं। और अठारहवीं सदी के जो भी यहाँ पे विकृतियाँ हैं, ठीक है, जैसे कि वो जड़ से उखाड़ने की, फेंकने की बात करता है, अमेरिकी क्रांति भी होती है, ठीक है, कहीं ना कहीं विचारों का प्रभाव तो अमेरिका में भी पड़ता है, ठीक है, और कहीं ना कहीं उस विचारों का प्रभाव यहाँ पे फ्रांसीसी क्रांति में भी पड़ता है। और किस तरीके से अब यूरोप में जो मानव अधिकार, ठीक है, मानव अधिकार की जो एक्टिवनेस है, पूरे तरीके से अब लोग यहाँ पे जग जाते हैं। बहुत सारे शासक हम लोग देखा था कि धीरे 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 प्रभाव के रूप में लचीला रूप अपनाने लगते हैं, लोगों की कुछ न कुछ यहाँ पे आज़ादी देते हैं, ठीक है। और निष्कर्ष के रूप में यहाँ पे आप कुछ डाल सकते हैं, ठीक है, कि वोल्टेयर के अलावा ऐसा नहीं था कि जो युग था सिर्फ और सिर्फ वोल्टेयर युग ही था। वोल्टेयर के अलावा जो भी है यहाँ पे रूसो हो गया, कांट हो गया, Montesquieu हो गया, ठीक है, इन सारे प्रबोधनकालीन विचारकों ने भी यूरोप में जो पुनर्जागरण के योगदान में, खासकर जो प्रबोधन के योगदान में जो एक तरीके से अपना जितना अधिक से अधिक हो सके अपने विचारों को दिया, वो वाकई एक काबिल तारीफ़ था। तो इस तरीके से आप चीज़ों को लेके कंप्लीट कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, thanks for watching. अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप इसे अधिक से अधिक शेयर करते रहें, ठीक है। और साथ में अगर इस लेक्चर से संबंधित कोई भी समस्या हो तो नीचे आप लोग कमेंट ज़रूर करें। और वंस अगेन अगर आप हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, इससे रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो, ठीक है, तो आप इन दिए गए नंबरों पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि U P P C S prelims हो गया, ठीक है, 2018 का, ठीक है, अब भी तो 2019 आ जाएगा, ठीक है, आ ही गया है। तो इसका जो टेस्ट सीरीज वगैरह जो भी इसके बारे में हो गया, उसके बाद U P P C S mains अभी जो आने वाला है सितंबर अक्टूबर तक जो भी है उसको लेके। उसके अलावा यहाँ पे जो ऑप्शनल जो चलाई जा रही है हमारे द्वारा, ठीक है, इसके अलावा भी आप history वगैरह इसमें काउंट ज़रूर कर सकते हैं। तो इससे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। कोई भी क्वेरी हो नीचे आप इन नंबरों पे कांटेक्ट ज़रूर करें। तो ठीक है फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखें, बाय, टेक केयर, जय हिंद।